Indore में आज सीएम का रोड शो, बड़ा गणपति से राजवाड़ा तक आयशर वाहन से करेंगे सफर, 350 करोड़ रुपए की योजनाओं का करेंगे शिलान्यास। नमस्कार, मैं श्वेता आपका द khabardar news में स्वागत करती हूं। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबर पर। मुख्यमंत्री डॉक्टर MohanYadav आज Indore में रोड शो करेंगे। यादव का रोड शो शाम साढ़े चार बजे के बाद बड़ा गणपति चौराहे से शुरू होगा, जो कि राजवाड़ा के अहिल्या माता की प्रतिमा को माल्यार्पण करने के साथ समाप्त होगा। यादव ने रोड शो के पहले पुलिस प्रशासन से सारी व्यवस्था का चौक चौबंद कर दिया है। रोड शो के अलावा सीएम Indore, Indore में एलआईजी चौराहे से नवलखा चौराहे तक बनाए जा रहे Elevated Corridor का शिलान्यास भी करेंगे। बीजेपी पदाधिकारियों से मिली जानकारी के अनुसार सीएम MohanYadav विशेष विमान से दोपहर चार बजे Indore एयरपोर्ट आएंगे। यहां से सीधे वह रोड शो के मार्ग पर पहुंचेंगे। यहां से सीएम बीजेपी द्वारा तैयार की जा रही विशेष आयशर गाड़ी में सवार होकर रोड शो शुरू करेंगे। बताया जा रहा है कि रोड शो में सीएम यादव के साथ आयशर गाड़ी में Indore के सांसद व नौ विधायकों के साथ ही मंडल में अध्यक्ष व उपाध्यक्ष मौजूद रहेंगे। बताया गया है कि रोड शो के मार्ग पर ही राम मंदिर, काशी विश्वनाथ, महाकाल लोक, एकात्म धाम आदि धार्मिक स्थलों की झांकी के साथ ही केंद्र और राज्य में बीजेपी सरकारों की मुख्य योजनाओं और उपलब्धियों की झलक पेश की जाएगी। वहीं यात्रा मार्ग पर ढोल नगाड़े, ताशा पार्टी के साथ ही मुख्यमंत्री पर पुष्प वर्षा भी की जाएगी। मुख्यमंत्री डॉक्टर MohanYadav आज Indore में रोड शो करेंगे। यादव का रोड शो शाम साढ़े चार बजे के बाद गणपति चौराहे से शुरू होगा, जो कि रजवाड़ा पर अहिल्या माता की प्रतिमा को माल्यार्पण करने के साथ समाप्त होगा। यादव के रोड शो के पहले पुलिस प्रशासन ने सारी व्यवस्था को चाक चौबंद कर लिया है। रोड शो के अलावा सीएम Indore में एलआईजी चौराहे पर नवलखा चौराहे तक बनाए जा रहे Elevated Corridor का शिलान्यास भी करेंगे। बीजेपी पदाधिकारियों से मिली जानकारी के अनुसार सीएम MohanYadav विशेष विमान से दोपहर चार बजे Indore एयरपोर्ट आएंगे। यहां पर से सीधे वह रोड शो के मार्ग पर पहुंचेंगे। यहां से सीएम बीजेपी द्वारा तैयार की जा रही विशेष आयशर गाड़ियों में सवार होकर रोड शो शुरू करेंगे। बताया जा रहा है कि रोड शो में सीएम यादव के साथ आयशर गाड़ी में Indore के सांसद व नौ विधायकों के साथ ही मंडल, मंडल के अध्यक्ष व उपाध्यक्ष मौजूद रहेंगे। बताया, बताया जा रहा है कि रोड शो के मार्ग पर राम मंदिर, काशी विश्वनाथ, महाकाल लोक, एकात्म धाम आदि धार्मिक स्थलों की झांकियों के साथ ही केंद्र और राज्य में बीजेपी सरकारों की मुख्य योजनाओं और उपलब्धियों की झलक पेश की जाएगी। वहीं यात्रा मार्ग पर ढोल नगाड़े, ताशा पार्टी के साथ ही मुख्यमंत्री पर पुष्प वर्षा भी की जाएगी। रोड, रोड शो में सबसे ज्यादा हिस्सा लेंगे Indore वन की विधानसभा के अध्यक्ष। सीएम का रोड शो तीन शहरी विधानसभा क्षेत्रों में होगा। रोड शो Indore वन से शुरू होकर Indore चार से होते हुए Indore तीन में जाकर खत्म होगा। यादव का रोड शो Indore वन में सबसे ज्यादा समय रहेगा। बड़ा गणपति से लेकर खजूरी बाजार तक आधा हिस्सा यानी कि लगभग एक किलोमीटर का क्षेत्र Indore वन में आता है, जबकि खजूरी बाजार से रजवाड़ा तक का तीन सौ मीटर का हिस्सा Indore तीन में ही है। वहीं गौराकुंड चौराहे के पास जाने वाली गली का पूरा इलाका Indore चार में है। बता दें कि यह रोड शो पिछले माह भी प्रस्तावित था, लेकिन किसी वजह से अंतिम समय में इसे निरस्त कर दिया गया था। तीन सौ पचास करोड़ की एलिवेटेड कार्य योजना का करेंगे शिलान्यास।
लोक निर्माण विभाग के कार्यपालन यंत्री के अनुसार इंदौर जिले में केंद्रीय सड़क निधि योजना अंतर्गत स्वीकृत इंदौर शहर के पुराने आगरा मुंबई मार्ग पर एलआईजी चौराहे से नवलखा चौराहे तक बने एलिवेटेड कॉरिडोर का मुख्यमंत्री शिलान्यास करेंगे। इस एलिवेटेड ब्रिज की लंबाई छह दशमलव सत्तर किलोमीटर, चौड़ाई पंद्रह दशमलव पचास मीटर व भूतल से पुल की ऊंचाई दस मीटर प्रस्तावित है। इसकी कुल लागत 350 करोड़ रुपए है। इस एलिवेटेड ब्रिज की एक भुजा गिटार चौराहे पर, एक भुजा गीता भवन चौराहे पर मधुमिलन चौराहे की तरफ होगी। इसी प्रकार एक भुजा शिवाजी वाटिका चौराहे पर पिपलियाहाना की तरफ प्रस्तावित है। पुल निर्माण कार्य हेतु 24 माह का समय निर्धारित किया गया है। 17 जनवरी को रोड शो के रूट पर सैकड़ों मंचों से बीजेपी कार्यकर्ता व पदाधिकारी मुख्यमंत्री का स्वागत करेंगे। इस दौरान घरों व व्यापारिक प्रतिष्ठानों से भी सीएम पर पुष्प वर्षा की जाएगी। बीजेपी पदाधिकारियों से मिली जानकारी के अनुसार सीएम यादव के रोड शो के मार्ग पर बीजेपी संगठन, इंदौर के व्यापारी संगठन, किसान संगठन व अन्य संगठनों के साथ समर्थकों द्वारा लगभग 250 मंच लगाकर सीएम का स्वागत किया जाएगा। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही किसी बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।